नमस्कार दोस्तों, राहुल गांधी ने भी मान लिया है कि कॉंग्रेस के नेताओं ने हर्याणा में अपने अपने लिये चुनाब लड़ा, सब ने अपना अपना हित देखा, इसलिए हर्याणा में कॉंग्रेस की लूटिया डूब गई राहुल गांधी ने कहा कि हर्याना में कॉंग्रेस नेताओं ने अपने निजी हित को आगे रखा इसलिए हमारी हार हुए घरगे के घर पर बैठक हुई और इसे बैठक में राहुल गांधी ने इस सारी बाते कहीं दोस्तो जो सारे Congress ही अपना अपना देख रहे थे तो BJP क्या कर रही है? वो तो कोई देखी नहीं रहा था इससे BJP गी रहा और आसान हो गए कैते Congress अब Fact-Finding Committee बनाने जा रही है दोस्तो चुनाव में सरकारी तंत्र से मकारी कराई जाती है इसमें कोई दोराइ नहीं है कहीं कम कहीं जादा विपक्ष अगर अब देश में निश्पक्ष चुनाव कराना चाहता है तो एक वरिश पत्रकार की इस बात को बड़े ध्यान से सुनना चाहिए क्योंकि अब जो मैं आपको बताने जा रही हूं दोस्तों उसे बड़े ध्यान से सुनिये ये बातें डैरेक्ट वरिश पत्रकार केपे मलक जी के हवाले से मैं कहने जा रही हूं तो कोड़ से सुनियेगा दोस्तों हर्याना में जनता की भारी नराजगी और बड़े पैमाने पर भाच्पा के खिलाव वोट करने के बावजूद बीजेपी का जीतना चुनाव नतीजों में भारी हेर फेर की पुष्टी कर रहा है अब इंडिया गड़ बंधन महाराष्ट और जारकन चुनावों के परणावों में भी धांदली होने की पूरी संभाव ना देख रहा है जब तक मोधी प्रधान मंत्री हैं तब तक चुनाव आयोग, EVM, ED, CBI, Income Tax, आधी आधी जाच, एजेंसियां सब तो मोधी के हाथ में हैं कोई कुछ कर ले, जन्दा किसी को वोड दे दे, परणाम तो मोधी ही तय करेंगे मोधी जानते हैं कि ये उनका अंतिम टर्म है, अता मोधी सत्ता में बने रहने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं उन्हें अपने अंतिम टर्म में लोकतंतर की कोई चिंता नहीं है अता अब महराष्टर और जारखन के चुनावों से पहले कॉंग्रेस राहूल गांधी को मोधी को केंजर की सत्ता से बेदखल करना होगा वरना कुछ नहीं हो सकता इसके लिए कॉंग्रेस को किसी भी कुर्बानी से पीछे नहीं हटना चाहिए ये करो या मरो किसी दी है अब वक्त आ गया है कि राहूल गांधी कॉंग्रेस इस ब्रहमास्र का उप्योप करे जिसमें नितीश कुमार को ततकाल प्रधान मंत्री पद ओफर कर देना चाहिए यदि नितीश कुमार साथ आ गए तो चंदरबाबु नाइडू को आंत्रप्रधेश के लिए विशेश राजी का दरजा या फिर विशेश पाकेज देकर मनाया जा सकता है सभी विपक्षी नेताओं जैसे ममता बिनरजी, हेमन सोरेन, अर्विन केजरीवाल, अखिलेश यादव, माया वदी, लालू प्रसाद यादव आदी को मोदी ने एजिंसियों के माध्यम से फसाया हुआ है जिसका जिससे चाहें गडबंदन करवा देते हैं, पार्टी तुडवा कर सरकार गिरवा देते हैं नितीश नाइडू माने तो तिजस्वी को ततकाल बिहार का मुख्यमंत्री बनाना चाहिए अगले साल दिल्ली, बिहार और 2026 के मद में बंगाल में भी चुनाव है अखले शादव को समझना होगा कि उत्तर प्रदेश में 2027 में विदानसभा के चुनावों में भी कुछ भी हो सकता है अता इन स्थितियों में जीत की कोई गारंटी नहीं है केंद्र में सरकार बदली तो चुनाव निश्पक्ष होंगे अधिकारी, मीडिया, व्यापारी सब पलट जाएंगे विपक्षी नेताओं की प्रतार न भी खत्म हो जाएगे लोगतंद्र बचाना है तो कुछ अलग, कुछ बड़ा सोचना होगा अब ततकाल, महराष्ट और जारखन के चुनावों से पहले ही नितीश को अपने पाले में लाकर बाजी पलटनी होगी वरना दो हजार उन्तीस तक ऐसे ही परणाम आते रहेंगे दोस्तों ये कहना है देश के वरिश पत्रकार केपी मलिक जी का जो उन्होंने कहा एक कॉंग्रेस नेता के हवाले से लेकिन आप बात आगे की करते हैं बात ये है कि भाचपा हर्याना में जाटों को नहीं पिछडों और दलित समाज के वोट जोड रहे थी ये कोई समझ ही नहीं पाया कॉंग्रेस तक नहीं समझ पाये देखे मैंने हर्याना के चुनाव को ग्राउंड पर जाकर कवर नहीं किया वरना मुझे पता जरूर चल जाता काउंटिंग में धानले बाजी वाली शंका से इतर इसके लिए बीजेपी की तारिफ करनी चाहिए पत्रकार केपी मलिक जो कह रहे हैं उनकी बात में भी तम है जब तक मोदी के हाथ में पावर रहेगी तब तक मोदी को हराना नामुम्किन है जो राजी बीजेपी को जीतना बहुत जरूरी होता है उस राज में जन्भावना जो भी हो बीजेपी जीत ही लेती है ये कुछ तो इशारा करता है न आप बाजी नितीश कुमार और नाइडो के हाथ में हैं इस लिहाज से भी कि बीजेपी बहुत जल्द इन दोनों पार्टियों को निगल जाएगी और इस लिहाज से भी कि अगर लोकतंद्र को बचाना है तो नितीश कुमार को कड़े निर्ने लेने पड़ेंगे क्योंकि अब चुनाव बिहार में भी है क्योंकि बीजेपी ने आज तक जिस भी पार्टी से गड़ बंधन किया है वो पार्टी बरबाद हुई उधारन दे देते हैं उड़ीसा में नवनीन पटनायक से गड़ बंधन किया उसे सत्ता से बाहर कर दिया हर्याना में जननायक जनता पार्टी जेजेपी से गड़ बंधन किया जेजीपी का इस दफ़ा एक भी विधायक नीजी था कश्मीर में PDP से गड़ बंधन किया PDP लगभाख हात्मी की हो रहे बिहार में लोगजन शक्ती पार्टी से गड़ बंधन किया चिराख पासवान की पार्टी के दो टुकड़े हो गए बाज़पा ने दोनों चाचा बतीजें को लड़ा दिया महाराश में शिवसेना से गड़ बंधन किया शिवसेना के दो टुकड़े हो गए महाराश में NCP से गड़ बंधन किया NCP के भी दो टुकड़े हो गए UP में BSP का गड़ बंधन था UP में चार बार की मुख्यमेंद्री माया वतीजी पार्टी का उनकी क्या हाल है एक दो साल में होई जाएगी, पार्टी बहुत जल तूटेगी, ललन सिंग भी अभी से बैटकों में नहीं आ रहे हैं, दोस्तों इसके उलट जब आप कॉंग्रेस को देखेंगे तो पता चलेगा कि कॉंग्रेस ने जिन पार्टियों से गड़ बंदन किया है, वो पार्टिय आगे बड़ी हैं, येस, चाहे NCP हो, चाहे समाजवदी पार्टी हो, चाहे RLD हो, चाहे JD हो, चाहे TMC हो, चाहे National Conference हो, चाहे South की पार्टियों हो, जीतार तो लगी रही, लेकिन कॉंग्रेस ने पार्टियों नहीं तोड़ी, ये बात भी ठीक है कि कॉंग्रेस और BJP दोनों नैशनल पार्टियां है, दोनों को अपना कद बड़ा करना है, इसलिए एजनसियों का इस्तमाल तो दोनों करते हैं, लेकिन कॉंग्रेस BJP की तरह अपने साथी दलों के लिए भसमसूर नहीं बने, ब्लैक मेलिंग की गई, लेकिन कॉंग्रेस की मानफता अपने साथी दलो के लिए जिन्दा रही, केपि मालिक जी के मुताबिक अब देश में निश्पक्ष चुनाव और लोकतंत्र को जिन्दा रखने के लिए नितीश कुमार के हाथ में सत्ता देनी बहुत जरूरी है, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, हम राम, राम, दुआ सलाम, जैहिन, चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजएगा